स्वागत है आप सभी का MTV news India की एक नई वीडियो में। चलिए जानते हैं कैसा रहेगा देश भर के mausam ka hal. वीडियो शुरू करने से पहले कमेंट सेक्शन में अपने जिले का नाम जरूर बताएँ, जिससे कि हम आपको डेली अपडेट करा सकें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें, पास आए बेल आइकॉन को भी जरूर दबाएँ।
दिल्ली, यूपी समेत इन राज्यों में भारी बारिश के आसार। हिमाचल और उत्तराखंड में भी येलो अलर्ट। आपको बता दें, mausam vibhag के मुताबिक देशवासियों को बारिश से राहत मिली नहीं दिख रही है। दिल्ली और उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार और झारखंड जैसे राज्य से मध्यम स्तर की बारिश हो सकती है। वहीं हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में बारिश को लेकर येलो अलर्ट जारी कर दिया गया है। mausam vibhag ने मानसून के चलते देश के अधिकतर हिस्सों में बारिश की गतिविधियाँ देखने को मिल सकती हैं। कुछ राज्यों में बारिश आफत बनकर बरस रही है। राजधानी दिल्ली के कई इलाकों में तो बाढ़ग्रस्त हो चुके हैं। यमुना का जलस्तर बढ़ने से राजधानी के कई हिस्सों में पानी घुस लाल किले जैसे पोश इलाकों में भी घुटने बराबर पानी में डूबे हुए हैं। वहीं पहाड़ी इलाकों से फ्लैश फ्लड के चलते तबाही की तस्वीर सामने आई है। mausam vibhag के मुताबिक देशवासियों को फिलहाल बारिश से राहत नहीं मिलने वाली है। अगले कुछ दिनों तक कई राज्यों में बारिश की गतिविधियां देखी जा सकती हैं। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार, झारखंड जैसे राज्यों में आज यानी हल्की से मध्यम स्तर की बारिश को लेकर भारी अलर्ट जारी किया गया है। उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश में बारिश को लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। इसके साथ ही बता दें कि बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश में आज भारी बारिश देखी जा सकती है। mausam vibhag ने उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश में अगले तीन से चार दिनों तक भारी बारिश का पूर्वानुमान जताया है। सत्रह जुलाई के लिए उत्तराखंड में येलो अलर्ट जारी किया गया है। इसके अलावा रविवार को उत्तराखंड में बारिश का ऑरेंज अलर्ट जारी है। इसी को देखते हुए स्कूल कॉलेजों में छुट्टी घोषित कर दी गई है। वहीं हिमाचल प्रदेश में 18 जुलाई तक बारिश को लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। दोनों ही राज्यों में पिछले कुछ दिनों से लगातार बारिश दर्ज की जा रही है। दोनों ही राज्यों में बारिश और लैंडस्लाइड के खतरे को देखते हुए प्रदेशवासियों और सैलानियों से सावधानी बरतने की अपील की गई है। इस दौरान उफनती हुई नदी नालों, लैंडस्लाइड संभावित क्षेत्रों, जलभराव वाले स्थानों पर नहीं जाने की अपील की गई है। बाढ़ और भारी बारिश के चलते कई मुख्य सड़कों पर आवाजाही रुकी हुई है। skymet weather की माने तो इसके मुताबिक अगले 24 घंटे के दौरान सिक्किम, उप हिमालय, पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश के कुछ हिस्सों, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, कोंकण और गोवा और तटीय कर्नाटक में हल्की से मध्यम बारिश के साथ कुछ स्थानों पर भारी बारिश संभव है। दक्षिण गुजरात, केरल, लक्षद्वीप, पूर्वी राजस्थान और विदर्भ में हल्की से मध्यम बारिश के साथ एक या दो स्थानों पर भारी बारिश हो सकती है। पूर्वोत्तर भारत, बिहार, पश्चिम बंगाल, झारखंड, ओडिशा, छत्तीसगढ़, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह और पंजाब और हरियाणा के कुछ हिस्सों में हल्की से मध्यम बारिश संभव है। दिल्ली, तमिलनाडु, आंतरिक कर्नाटक और तटीय आंध्र प्रदेश में अच्छी बारिश संभव है। दिल्ली एनसीआर में मौसम का क्या हाल है? देश की राजधानी के नई दिल्ली में यमुना उफान पर है। यमुना नदी खतरे के निशान के ऊपर बह रही है, जिस कारण से दिल्ली के कई इलाकों में बाढ़ जैसी स्थिति है।
लोगों को निचले इलाकों में सुरक्षित स्थानों पर ले जाया जा रहा है। राजधानी में आज यानी 18 जुलाई को हल्की से मध्यम बारिश की गतिविधियां देखने को मिल सकती हैं। वहीं अगर तापमान की बात करें तो यहाँ न्यूनतम तापमान 27 डिग्री और अधिकतम तापमान 33 डिग्री दर्ज किया जा सकता है। इसके अलावा नोएडा और गाजियाबाद में भी गरज के साथ बारिश की गतिविधियां देखने को मिलेंगी। हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में अलर्ट जारी किया गया है। mausam vibhag ने आने वाले दिनों के लिए उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश में बहुत भारी बारिश होने की चेतावनी दी है। उत्तराखंड में अगले पाँच दिनों तक बारिश की संभावना है। उत्तराखंड के कई इलाकों में पिछले कई दिनों से भारी बारिश हो रही है। उत्तराखंड में 19 जुलाई को अत्यधिक वर्षा होने की संभावना जताई है। मिलते हैं इसी प्रकार के अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।